हलो बेटा इस वीडियो में हम 24 से आगे के कुश्चन से एक्स्प्लेन करने जा रहे हैं जिसमें बेटा हमारा 25 कुश्चन है कारवन के एक गुटके का साइज 1.0 cm x 1.0 cm x 50 cm है प्रत्रोध जाद कीजिये गुटके के बरगाकार सिलों के वीच सता अधो आयताकार कारवन का विसिष्ट प्रत्रोध रो विसिष्ट प्रत्रोध क्या होता बेटा रो रो दे रखा है तो मैं 3.5 तो यहाँ पर बेटा हमने विसिष्ट प्रत्रोध निकाल लिया 3.5 10.5-3 o in to सेंटीमीटर सेंटीमीटरों कनवर्ट कर दिया माइनस दो में तो कितना हो गए बेटा तीन पॉइंट पाँच इंडू दसपेगाद माइनस के पाँच हो मिन्टू मीटर यह बेटा हमने एक गनाकार फलक बनाया है इस गनाकार फलक में तुमने देगा ये 11 cm ये बरगाकार फलक हो गया है और ये आयताकार फलक हो गया तो पहले पूछा है बरगाकार फलक के बीच में तो बरगाकार फलक के बीच में बरगा का छेत्रपल लेना है और बरक का छेत्रपल क्या हो जाएगा ये दोनों का गुड़न फल और फिर हमें लेना है आयत का छेत्रपल तो आयत के छेत्रपल में क्या हो जाएगा जीले ले फोजाएगा एच ही हो जाएगा तो यहां पर बेट पहले हमने क्या किया अग्ड़ा कार सिरों के भीच प्रतिरू तो बर्लगा कार सिरों के भीच प्रतिरू देखेंगे तो ल कितना हो जाएगा वेटा पचास सेंटी मीटर फचासी कुड़न Move-2 और इस बरेगा क क्योंकि बरगाकार सिरों के बीच पूचा था इसलिए हमने बरग का छेत्र पल ले लिया जहाँ पे और लंबा है उसकी पचास हो गई अब यहां प्रत्रोध का सूत्तर लगाएंगे बेटा आर बरावर रो एल अपॉन ए और रो का बेटा मान कितना था तीन पॉइंट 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 मैंच दुई तो कितना हो जाएका मैंच का तीन पचास का सिम्सुर्ट ओड़ात्त का सबसक्र दो कितना हो 155- लेना यानि लंबाई ये चोड़ाई ये तो छेत्रपल अब क्या हो जाएगा लंबाई हो जाएगी बीटा एक सेंटीमीटर क्या हो जाएगा एक सेंटीमीटर तो मीटर में मार रख दिया तीन पॉइंट पांच दस्पैगाद मैनस के पांच एल कमान एक गुड़ा दस्पैगाद मैनस के दो और छेतर बल कितना था यह रहा पचास गुड़ा दस्पैगाद मैनस के चार यह लिख दिया पचास गुड़ा दस्पैगाद मैनस के चार तो बैटा इसे हम उनी क्या कर लिया? मैनस 21 कितना हो गया? मैनस का साथ. मैनस का साथ हो गया और ये जीरो से गात कम कर दिया मैनस का तीन बचा मैनस के तीन के उपर लेगे मैनस का कितना बचा चार बचा तीन से पांच से तीन पांच काट दिया पांच सेवन बचा यानि साथ गुड़ा दस पांच गात से आधी लंबाई का तार खीचा जाता है नए तार का प्रतिरोद क्या होगा तो कितनी लंबाई खीची जाती है आधी खीची जाती है कितनी खीची जाती है आधी आरवन कितना दे रखा वेटा सोला ओम दे रखा है तो यहां पर वेटा आरवन कितना है सोला ओम एन कितना तो 1y2 गा स्क्वेर 1 कितना है वेटा 16 तो यह हमने 16 रख दिया 1y2 गा स्क्वेर 1y4 हो गया 4 से 16 क्या बार कटिया वेटा 4 बार कटिया तो एंसर कितना आ गया वेटा 4 ओम आ गया 27 इसके बाद वेटा पॉस्चन नम्मा 27 क्या कह रहा है एक तार का प्रतिरूद 8 ओम है प्रतिरूद कितना वेटा 8 ओम इसे दोगनी लंबाई तक खीचा जाता है तो यहां पर वेटा आदा खीचा था तो एंकमान आदा हो गया तो यहां पर लंबाई दोगनी खीची है तो वेटा एंकमान कितना ह को जाएगा म हो जायकर तो नया प्रत्रोद पूच रखा है तो यहां पर वीटा। आरवन कितना दे रखा था आरवन आठ ओम दे रखा था तो आरवन वेटा हमने आठ ओम लिखा एन दोग नहीं तो खीचा था उसने तो एन कमान दोग यहनों आठ टू हमें क्या करना है क्यात करना है तो आरवन कितना वेटा दो आरवन कितना वेटा आठ दो कमान कितना वेट चार आठ चौक बतीस यानि कितना आ गया विटा 32 ओम आ गया तो ये विटा किसका मान निकलाया आठ इसके बाद विटा कुश्चन नमबर अगला ट्विटी एट ये विटा इंपोर्टेंट कुश्चन है विवह अध्जादा एक बेलनाकार तार को खीच कर उसकी लंबाई दस प्रतिसत बढ़ा दी जाती है इस तार के प्रतिरोध में प्रतिसत ब्रद्धी की गड़ना कीजी देवटा इस सवाल को दो तरीके से कर सकते हैं एक तो इस तरीके से कर सकते हैं कि हम ऐसा मान के चल सकते हैं कि कोई भी बस तु अपनी आप में कितने percent होती है 100% होती है और 10% की उसमें व्रद्धी कर दी तो सुरूवात में लंबाई अपने आप में कितनी थी? 100% बाद में बढ़ा कितनी थी? 10% तो इस तरीके के questions में एक strategy हम ये भी अपना सकते हैं कि उसने लंबाई हमने L1 अपने आप में कितनी मान ली 100% अब 10% ही तो बढ़ाई तो हमने 100 में 10 और जोड़ दिया तो L2 कितना हो गए 110% L2 कितना हो गए 110% तो L1 L2 की वैलू प्राप्त हो गई हमें प्रतिसाद प्रत्रोद में प्रतिसाद प्रति ज्याद करनी हैं तो यहाँ पर वेटा हमने L1 की वैलू रख देंगे 100 L2 की वैलू रख देंगे 110 0 से 0 वट गया कितना बचा वेटा 10 वटा 11 10 का वरक कितना हो गया 111 21, 121 हो गया, तो बेटा, एक तो इस तरीके से जाद कर लें कि हम उस लंबाई को अपने आप में 100% माल लेंगे, और एक इस तरीके से भी जाद कर लेंगे, कि L1, L1 मान के चलते हैं, कितना है, L है, कितना है, L है, और इसमें कितने परसंट की प्रद्धी कर दी, 10% की, तो L2 ब करना है, 10%, 10 बटे 100, 0 से 0, हट गया, तो यानी L प्लस L बटे 10 हो जाएगा, तो दस एक अ दस, यानी कितना हो गया, बीटा, कितना हो गया, 11 बटे 10 L, तो यहां से भी हमारा, क्या निकल के आ रहा, 11 बटे 10 ही निकल के आ रहा और यहां से भी हमारा क्या निकल के आया था यहां से 11 वट्टे क्या निकल के आया 10 तो L2 निकल आया 11 वट्टे 10 तो अगर हम L1 और L2 को अनुपात लेंगे तो कितना हो जाएगा 10 वट्टे 11 हो जाएगा कितना हो जाए 10 वट्टे 11 क्योंकि देखो यहांसे अगर L1 L2 को अनुपात निकाले तो L1 कितना है L और L2 कितना है 11 वट्टे 10 L L से L कट गया 10 ऊपर महोंच जाए तो 10 वट्टे क्या हो जाए 11 तो L1 L2 का अनुपात यहांभी 10 वट्टे 11 आ रहा था यहाँ से भी 10 वट्टे तो चाहे तो वेटा इस थरीके से कर लो और चाहे इस थरीके से कर लो ठीक है तो हमने इस थरीके से कर लिया तो R2 बराबर R2 बराबर कितना होए 121 वट्टे 100 आरवन अब प्रच्छुत वृद्धी का सूत लगादी R2-R1 वट्टे R1 R2 की वैल्यू ये रख दी 121-R1 वट्टे 100 121 वट्टे 100 R1-R1 वट्टे R1 इसके वट्टे में एक मानिके LCM ले लेंगे कितना जाएगा 100 तो 121-R1 यहां लगे दी है 100-R1 यहां लगे दी है 121 में से 100 गटा दो 21-R1-R1-R1 कटे गया 100-100 कटे गया आंसर कितना आगे वैटा 21% तो वैटा एक बार फिर इसको रिवाइच कर देते हैं कि कोई वे बस तू अपने आप में 100% होती है तो 1100 होगे 10% की ब्रद्दी कर दी तो L2 110 होगे प्रत्रोध में प्रत्सद रख दी R1 बट्टे R2 बराबर L1 बट्टे L2 का लूँ इसके रहे L1 की वैलू रख दी L2 की वैलू रख दी 16 कर दी ये निकलाए 10 का बरक कर दी 11 का बरक कर दी तो R2 हमने यहां से निकाल लिया अब यहां पर इसे रख दी और अल्पा बराबर R2 मानस R1 R1 T2 मानस R2 T1 ये सूत्र यूज होंगे इसमें अब देवाटा पहला कुश्चन है कि किसी फिलामेंट का 100 डिगरी सी पर प्रत्रोध 100 हम है तो यहां पर वैटा 100 डिगरी सी पर प्रत्रोध वैटा इसका कितना है तार A का व्यास तार B के व्यास का आदा है तो तार A का व्यास B के व्यास का आदा है यदि तार A का प्रत्रोध 24 हो हो तो तार B के प्रत्रोध की घड़ना केजिए तो देखो बैटा तार A का व्यास तो तार A का व्यास हमने माल लिया D तो त्रिज्जा क्या हो जाएगी डी वाई टू और तार बी का व्यास अब एका व्यास बी का आदा ही तो है तो बी का व्यास टूडी होना चाहिए तबी तो आदा होगा डी तो हमने बी का व्यास माल लिए टूडी तो त्रिज्जा कितनी हो जाएगी डी चोगे आदा हमां इसका तो सूत लगा देंगे रे अपोन आरवी बरादबर आरब़ी वट्टे आरे का वुल पावर फूर आर्वी कितना बेटा डी कितना है यहां लिगी दैंगे आर बी कितना है कि यहां पर लाइटाए से डि कटे गया, दो पेगा, चार कमान कितना हो गया, 16, तो आरे अपोन आरवी बरावर 16, आरे बेटा कितना दे रखा था हम है, 24 ओम, तो यहां लिखे दिया हमने 24 बट्टे आरवी बरावर 16, तो आरवी बरावर 24 बट्टे 16, 16 का डिवाइड कर दो 1.5 ओम ठीक है, ठीक है, इसके बाद अगला कुश्चन से अपना किसी फिलामेंट का 100 डिगरी सी पर प्रतरूद 100 ओम है, तो यहां पर रिखते हो, यहां पर हमने लिखा है कि टी बन बरावर 100 और आर बन बरावर को कितना है, 100 तो 100 डिगरी सी पर प्रतरूद 200 ओम है तो 400 पर प्रतरूद कितना है आर टी टू बरावर 400 तो आर टू कितना है, 200 अलपा पूछ रखा है उसने ताप गडांग ग्यात कीजिए तो हमें क्या ग्यात करना है, ताप गडांग यानि T2 है हमारे पास R2 है हमारे पास तो ताप गड़ांकी के लिए हम ये वाला formula लगाएंगे तो यहां से हमने ये वाला formula लगा लिया ये वाला R2 minus R1 वट्टे R1 T2 minus R2 T1 यह वैल्यूज यहां पर यह सारी value रख देना और यहां से alpha का मान निकाल लेना ठीक है अगला question पीटा पढ़ते हो question number 31 किसी बैद्दूत वल्ब के तंतूगा 100 degree C पर प्रत्रूत 100 ohm है यानि T1 100 है और R1 100 है ताप गड़ांक alpha 0.05 प्रत्रीडिगरी C यह alpha का मान दे रखा है ताप की गड़ना कीजी यानि T2 गयात करना है और R2 दे रखा है 200 ohm तो पीटा ये question इसी का विपरीत है इसमें alpha पूचाता है उसने और इसमें ये वाला मान पूचा है T2 पूचा है 100-400 degree C तो यहाँ पर पीटा हमने ये values देख रखी हैं कि T1 कितना है पीटा T1 है 100 degree centigrade और R1 है 100 ohm alpha कितना है 0.05 प्रद डिगरी C T2 गयात करना है R2 कितना है विटा 200 ohm ठीक है तो यहाँ पर formula लगाएंगे alpha ब्रावर R2 माइनस R1 बटे R1 T2 माइनस R2 T1 ठीक है विटा तो R2 कितना है विटा 200 ohm यहाँ अमने 200 ohm लिग दिया R1 कितना है 100 ohm यहाँ 100 ohm लिग दिया ठीक है विटा और यहाँ पर भी अमने R1 का माइन कितना लिग दिया 100 लिग दिया यह T2 माइनस R2 का माइन कितना लिग दिया 200 यहाँ 200 लिग दिया T1 कितना है विटा T1 है 100 यहाँ 100 लिग दिया ठीक है विटा तो सारी values हमने put कर दी एक बार फिर बता दें तो मैं R2 कमान 200 यहां 200 लिख दिया R1 कमान कितना है 100 यहां 100 लिख दिया और फिर R1 कमान 100 है और R2 कमान 200 है तो यह values रख दिया T1 कमान यह रख दिया अब यहां से विटा क्या गरिया 200 में 100 गटा दिया यह कितने बचे 100 इस वाली value कमाने इदर पच्चांतर कर दिया इसका इसमें गुड़ा करके तो 4-0 आ जाएंगे पॉइंट अठाके उपर बढ़ा दिया के जुरू बढ़ाई 3 पांच से इसे काट दो क्या बार गट गया 2 पांच से अगले कुष्च आम अगले के कुष्च आम अगले वीडियो में एक्स्प्लेंन करेंगे और यहां तक जितने भी कुष्च आपको समझ में आगे होगे तो हमें कोवेंट करेंगे जरूर बताएं थैंक्स पर वाचिंग